प्राइम टीवी और मैं कीरती बुलंदी देर तक किसी शक्स के हिस्से में नहीं रहती बहुत उची इमारत हर घड़ी खत्रे में रहती है कुछ ऐसा ही खत्रा शायद बीजेपी को भी उत्तरप्रदेश में सतारे लगा है जी हाँ स्वागत है और आप देख रहे हैं आज मैं चर्चा करने वाली हो तप्रदेश की राजनीदी पर अगामी विधान सभा चुनाओ को लेकर सभी पार्टियां की काटे की दुरुस्त होने लगी है दो बार गडबंदन का दंश जहल चुके अखलेश यादव भी अपकी किसी बड़ी पार्टी से गडबंदन की बात को सिरे से नकार रहे हैं दूसी तरफ कॉंग्रेस बसपा भी चुनावी तैयारियों को धार देने की कोशिश में संपूर तरीके से जुट गए हैं तो चलगे दिखाते हैं आपको कि क्या कुछ घट रहा है यूपी की सियासत में भारत में जितने तयोहार होते हैं उत्रही बार देश में चुनाव भी होते हैं और हो भी क्यूना विश्व का सबसे बड़ा डेमोक्रेटिक देश भारत जो है तभी तो एक चुनाव गया नहीं कि लोग यूपी के विधान सबाचुनाओ के काउंटडाउन में जुट गए जी हां उत्रप्रदेश की सियासत में एक बार फिर से गर्माहट पैदा हो गई है वज़ा है आगामी विधान सबाचुनाओ जिसको लेकर पक्ष हो या विपक्ष हर कोई सियासत की नदी में अपनी नईया को पार लगाने में अभी सुझड गया है सियासी गलियारों में ये कहावत बहुत प्रसिध है कि दिल्ली का रास्ता उत्तरप्रदेश से हो कर जाता है पंडित नहरू से लेकर अटल विहारी वाशपेई तक सभी का संबंध उत्तरप्रदेश से रहा यहां तक कि जब प्रधान मंत्री बनने की बात आई तो लंबे समय तक गुजरात की मुख्यमंत्री रह चुके नरेन मोदी को उत्तरप्रदेश का ही रुख करना पड़ा एक बार फिर बीजेपी के अंदरखा ने सियासी गलियारों में घमसान मचा है जिससे अटकलों का दौर चल पड़ा है यूपी की सियासत में इन दिनों पक्ष हो या विपक्ष दोनों में घमसान मचा हुआ है कहते हैं राजनीती में कोई भी चीज बेवज़ा नहीं होती यहां हर एक बात हर एक कदम और हर एक कारे की एक रणनीती होती है और उसके अपने अलग माएने होते हैं सायद यही वज़ा है कि उत्तरप्रदेश में आज कल हलचल कुछ जादा ही है और इन बातों के माएने तब और अधिक बढ़ जाते हैं जब सामने 2022 का विधान सवाचुनाओ हो यही वज़ा है कि पक्छो या विपक्छ दोनों तरफ बैठकों का दौर जारी है क्या ये सियासी घमसान 2022 को टार्गेट करके हो रहा है या फिर 2024 की केंद्री राजनीती का प्लोट तेयार हो रहा है राजनीती में राजनेता दूर की सोच कर निर्णे लेते हैं शैमात का खेल चलता रहता है और अचानक से कोई विज़ेई की भूमिका में सामने आ जाता है बात करते हैं सत्ताधारी बीजेपी की तो इन दिनों बीजेपी पार्टी कई मायनों से चर्चा में हैं दरसल कोरोना वाइरस की दूसरी लहर ने बीजेपी की बड़ी फजिहत करके रख दी इस आग का धुआ दिखा चहूँ ओर यूपी के कई शहरों में कोविड-19 के बढ़ते प्रकोप के बीच लोग ऑक्सीजन सिलेंडर, अस्पतालों में बेट और ज़रूरी दवाओं के लिए सडक पर इधर उधर भागते फिर रहे थे उसके बहुत बाद राष्टिय स्वमसिवक संग और बीजेपी नेतरत्र को खासा चिंतित देखा गया ये उसके भी बहुत बाद की बात है जब यूपी में हुए पंचाय चुनावों के नतीजे आ चुके थे और ये भी मालूम हो चुका था कि बाकी जगा कौन का है इसके बाद बीजेपी संग में बैठे आलाकावान ने विचार विमश का दौर शुरू किया रणलीतिक तैयारियों के तहट बीजेपी के राष्टी महामंत्री संगठन बील संतोष और यूपी प्रभारी राधा मोहन सिंग की रिपोर्ट केंद्री नेतरत के पास पहुची रिपोर्ट मिलने के बाद राधा मोहन सिंग दुबारा लखनों का दौरा कर रहे है राधा मोहन और राजपाल के बीच हुई मुलाकात राधा मोहन राजपाल पहुचे और राजपाल से मिले बाहरा कर उन्होंने कहा कि ये शिष्टा चार मुलाकात थी बात यहीं तक सीमित नहीं थी बीजेपी में अभी भी बहुत कुछ पक रहा था कयास लगाये जाने लगे थे कि अर्विन शर्मा 1988 बैज के गुजरात कैडर के IAS अधिकारी को UP की सत्ता में एक विशेश जिम्मेदारी दी जाएगी अब आप तो यह समझ ही गए होंगे कि बीजेपी में बहुत कुछ अंदर ही अंदर पक रहा है वो क्या है? इसे कोई नहीं जानता वो कहते हैं कि सियासत दाओं पेच के साथ ही सैयोगों का खेल भी है जिससे कोई भी नई स्थिती उभर कर सामने आ सकती है जिसके बारे में आंतोर पर सोचा भी नहीं जा सकता इसी किबान की देखी जब यूपी बीजेपी में एक नाम बहुत जोरो शोरो से लिए जाने लगा वो नाम था एक शर्मा का एक शर्मा एक ऐसा नाम जो बीजेपी और सत्ता की गल्यारों तेजी से लिए जाने लगा हर्पोर बस यही चर्चा थी कि क्या एक शर्मा को कुछ बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी पियम मोधी के चहेते हैं एक शर्मा हर्वी शर्मा 1988 बैच के गुजरात के एडर के आई-एस अधिकारी रहे बता और आई-एस अपना जो भी काम थाक करते रहे नौकर्शा की नौकरी चलती रही फिर एक दिन साल बदला इसी के साथ सदी बदल गई और गुजरात में अचाना की नजाम बदल गया भुज भुकम्प ने बदल दी तक्दीद 2001 भुज भुकम्प के बाद सूबे की सत्ता का भोज सीम केशु भाई पटेल के बूडे कंदों से उतार कर नरेन मोदी नाम के एक करतव निष्ट परचारक के सिर्फ पर ताज बना कर सजा दिया गया था कई मोगों पर जीता पियम मोदी का भरोसा कई मामले आए जब शर्मा ने पियम मोदी के प्रती अपने विश्वास को और फुकता किया तबके CM के नैन तारे फिर तो मीडिया रिपोर्ट भी कहती है कि शर्मा इतने प्रियर है कि जहाँ जहाँ मोधी गए अर्विन कुमार शर्मा वहाँ वहाँ नज़र आए 14 जन्वरी 2021 को हुए भाश्पा में शामिल है अर्विन शर्मा ने 12 जन्वरी 2021 को वियरस ले लिया उनकी सेवा निव्रत्ती में दो साल बचे रह गए थे इसी साल 14 जन्वरी को उन्होंने लखनव में हाश्पा की सदस्यता ली फिरमेंसी बनाए गए तबी से डिप्टी सियम बनाया जाने की चर्चा जारी थी लेकिन इन चर्चाओं को तब विराम लग गया जब उन्हें पार्टी ने प्रदेश उपाध्यक्ष के पर बढ़ा दिया राजनीतिक दल इन दिनों सियासत के शत्रंच में अपनी चाल काफी नाप तोल के चल रहे है अखलेश का कहना है कि वो किसी भी बड़े दल के साथ गड़ बंदन नहीं करेंगे वहीं मायवती गिरते जनाधार के बीच दभी आवाज में चुनाओ लड़ने का एलान कर रहे है तो वहीं कॉंग्रेश अभी भी यूपी में अपनी जमीन को तलाश रही है बीजेपी के सामने अगर सबसे बड़ी चुनाओ थी कोई और है तो वो है सपा एक अखलेश ही है जो बीजेपी के सामने एक दिवार बनकर खड़े हुए है विधान सपा चुनाओ की तैयारी के लिहाज से राजनितिक पार्टियों की सक्रीता की बात करें तो सत्तारुन बीजेपी के बाद समाजवादी पार्टी जादा सक्रिये दिख रही है सपा छोटे दलों से गटबंदन और दूसरी पार्टियों के बागी नेताओं के लिए अखलेश ने दरवाजा खोल लखा है कुछ दिन पहले बसपा से बागी विधायकों से अखलेश की मुलाकार उनके इसी एजेंडे का हिस्सा बताय जा रहा है मायवती जहां एक तरफ तयारियों से तर विधायकों को बाहर का रास्ता दिखा रही है तो वहीं कॉंग्रेश अभी भी अपनी जमीन को तलाशने में दिखाये दे रही है इन सब के बीश नेताओं की दल बदलने की राजनीती भी शुरू हो गई है उत्तर प्रदेश में 2022 में बिधान सभा चुनाओ होने हैं जिसको देखते हुए सारी पाल्टियों के साथ साथ नेताओं ने भी अपनी तयारियां शुरू कर दी है यही वज़ा है कि लगातार आवाजाई का दौर शुरू हो चुका है साथी साथ एक दूसरे के दर्वाजे पर दस्तक देनी की प्रक्रिया भी सुरू हो चुकी है अलग-अलग तरे के हतगंडे होते हैं राजनीती में जो नेताओं के दौरा अपनाये जा रहा हैं ये तो वक्त ही बताएगा कि आखिर इन नेताओं के हतगंडे कितने कारगर साबित होते हैं यूपी में बीजेपी ब्रहमन चेरे की तलाश में थी जो उसे जितिन प्रसाद के रूप में मिल गई है हाल ही में जितिन प्रसाद ने दिल्ली में बीजेपी का दामन थाम लिया जितिन प्रसाद लंबे समय से कॉंग्रेस के हाथ के साथ ही आगे बढ़ रहे थे लेकिन उन्हें कमल का साथ भागया और अब वो कमल के साथ ही बन चुके हैं वयम्बिका चौधरी ने भी बीजेपी का साथ छोड़ दिया है उनके पार्टी छोड़ते ही सपा ने उनके बेटे को जिला पंचार अध्यक्ष के उम्मिद्वार के तौर पर घोशित कर दिया है सपा आधी अधूरी तयारों से आगे बढ़ रही है बस्पा का गिरता जनधार और दिगजों का छूटता साथ है तो वहीं कॉंग्रेस अभी भी नहीं समझ पा रही है कि उसे क्या करना है अगर सप्ता सीन बीजेपी को कोई टककर दे सकता है तो वह सपा है बस्पा और कॉंग्रेस अभी भी सबसे फिसेड़ी में घोशित है तो इस बात पर पक्की मुहर लग चुकी है कि आगामी विधान सवाचुनाओं का मुख्य मकावला सपा और बीजेपी के बीच होगा जिसमें अब देखना ये होगा कि विधान सवाचुनाओं के सप्ता की चाबी आखिर किस के हाथ लगेगी आपको टेस्क प्राइम चीवी